नमस्कार दोस्तों, साउथ की इंडस्ट्रीज़ में एक से बढ़कर एक खूबसूरत और टैलेंटेड एक्ट्रेस हैं, जो वहाँ पर ना सिर्फ अच्छा काम कर रही हैं, बल्कि टॉप की एक्ट्रेस में भी गिनी जाती हैं। साउथ के कुछ एक्ट्रेस ऐसी हैं जो साउथ में टॉप पर हैं और उन्हें बॉलीवुड से ऑफ़र भी आते हैं, लेकिन बावजूद इसके वो बॉलीवुड में काम नहीं करना चाहती हैं। वहीं कुछ एक्ट्रेस ऐसी हैं जो साउथ में अच्छा करने लगती है तो उन्हें लगता है कि अब वो जो है बॉलीवुड में भी टॉप पर पहुँच सकती है। इसलिए ऐसी एक्ट्रेस जो है साउथ को वैल्यू ना देकर बॉलीवुड को वैल्यू देने लगती हैं। आज मैं जिस एक्ट्रेस की बात करने जा रहा हूँ, ये भी उन्हीं में से एक है। इनका नाम है रश्मिका मंदाना। रश्मिका ने साल 2016 में फिल्मों में डेब्यू किया था। उन्होंने कन्नड़ा लैंग्वेज से डेब्यू किया था, लेकिन कन्नड़ा के बाद में तेलुगु और तमिल से होते हुए अब वो बॉलीवुड पर राज करना चाहती है। रश्मिका ने चार पाँच सालों में ही साउथ की इंडस्ट्रीज में अपना दबदबा बना लिया है। रश्मिका को नेशनल क्रश भी कहा जाता है। रश्मिका को अब जहां जो है अपने साउथ में ही अपने कैरियर पर ध्यान देने की ज़रूरत थी, वो अब जो है बॉलीवुड में भी अपने पैर फैला चुकी है। रश्मिका का जन्म हुआ था 5 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को कर्नाटक में। रश्मिका के पिता का नाम मदन और माँ का नाम सुमन मंदाना है। रश्मिका एक बहुत ही साधारण परिवार से ताल्लुक़ रखती है। रश्मिका की schooling Coorg public school Karnataka से पूरी हुई है। स्कूलिंग ख़त्म करने के बाद रश्मिका ने ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी की। अपनी ग्रेजुएशन के दौरान ही रश्मिका जो है मॉडलिंग भी करने लगी थी। कॉलेज ख़त्म हुआ तो उसने फुल टाइम मॉडलिंग करनी शुरू कर दी। साल 2014 में रश्मिका ने clean and clear Times fresh face of India प्रतियोगिता में हिस्सा लिया और फर्स्ट प्राइज़ जीता। इसके बाद रश्मिका को क्लीन एंड क्लियर ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर भी चुन लिया गया। रश्मिका को मॉडलिंग की दुनिया में काफ़ी शोहरत मिली। यही कारण है कि फिल्म निर्माताओं की नज़र रश्मिका पर पड़ी और साल 2016 में महज 19 वर्ष की उम्र में उसे पहली फिल्म मिल गई। पहली फिल्म कन्नड़ा लैंग्वेज की थी और उसकी फिल्म ने ना सिर्फ अच्छा बिजनेस किया बल्कि रश्मिका की एक्टिंग को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया था। इस फिल्म का नाम था किरिक पार्टी। यह फिल्म महज 4 करोड़ में बनी और 50 करोड़ रुपए का बिजनेस किया, जो उस समय एक रिकॉर्ड था। फिल्म किरिक पार्टी में रश्मिका के साथ में लीड रोल में था रक्षित शेट्टी। इस फिल्म से रक्षित और रश्मिका का अफेयर शुरू हो गया था। साल 2017 में रक्षित और रश्मिका ने एक निजी समारोह में एक दूसरे से सगाई भी कर ली थी, लेकिन ये सगाई शादी में नहीं बदल सकी और जल्दी ही इन दोनों का रिश्ता टूट गया। साल 2018 रश्मिका के लिए काफ़ी अच्छा साल रहा। साल 2018 में रश्मिका की तेलुगु फिल्म गीता गोविंदम एक बड़ी हिट साबित हुई। ये फिल्म 5 करोड़ रुपए के छोटे से बजट में बनी और इसने उस समय 135 करोड़ रुपए का भारी कलेक्शन किया था।
इसी फिल्म के दौरान ये खबरें भी आने लगी थी कि रश्मिका और फिल्म के लीड एक्टर विजय देवरकोंडा का एक दूसरे से अफेयर चल रहा है। हालांकि मीडिया में इस अफेयर को दोनों ने ही मना कर दिया था कि उन दोनों का कोई अफेयर नहीं है और वो दोनों एक दूसरे के दोस्त हैं। हालांकि रश्मिका और विजय का अफेयर भी बहुत ज़्यादा लंबा नहीं चला था और जल्दी ही टूट गया था। रश्मिका एक से बढ़कर एक फिल्में दे रही थी। गीता गोविंदम के बाद में देवादास, यजमाना और डियर कॉमरेड जैसी फिल्में भी सुपरहिट साबित हुई। रश्मिका साल 2019 तक साउथ सिनेमा में एक टॉप की एक्ट्रेस बन चुकी थी और यहीं से रश्मिका का दिमाग खराब होना शुरू हुआ। रश्मिका को लगने लगा कि जब वह कन्नड़ा, तमिल और तेलुगु में जो है टॉप पर पहुंच सकती है तो हिंदी फिल्मों में क्यों नहीं। बस यही सोचकर रश्मिका ने जो है हिंदी फिल्मों के लिए तैयारी करनी शुरू कर दी। इस काम में मदद की रश्मिका के एक्स बॉयफ्रेंड विजय देवरकोंडा ने। विजय जल्दी ही करण जौहर की फिल्म लाइगर से बॉलीवुड में डेब्यू करने वाला है। जहां आज के समय में विजय जो है करण जौहर का नया बॉयफ्रेंड बना हुआ घूम रहा है, वहीं रश्मिका जो है विजय की मदद से आजकल बॉलीवुड की पार्टियों में स्पॉट की जाती है। रश्मिका पर इस समय बॉलीवुड में छाने का भूत सवार है। यही कारण है कि वह आजकल हर छोटी बड़ी पार्टी में बॉलीवुड के कलाकारों के साथ में दिख जाती है। रश्मिका जहां अभी से पैन इंडिया एक्ट्रेस बनना चाहती है, वहीं वह हर तरह के रास्ते पर चलने को भी तैयार है। रश्मिका जहां बॉलीवुड की पार्टियों में दिखने लगी है, वहीं वह मुंबई में रहकर मुंबई की प्राइवेट पार्टीज़ का भी हिस्सा बनने लगी है। मीडिया रिपोर्ट्स के आधार पर यह भी कहा जा रहा है कि रश्मिका जो है जल्दी ही मुंबई में एक बड़ा घर लेने वाली है, ताकि मुंबई में रहकर बॉलीवुड पर ज़्यादा फोकस किया जा सके। रश्मिका और विजय दोनों को हेल्प कर रहा है करण जौहर। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि इस तिरछे आदमी का खुद का अपना स्वार्थ होता है। विजय जहां उसके साथ में एंजॉय कर रहा है एज ए बॉयफ्रेंड, वहीं रश्मिका का आने वाले समय में किसी बॉलीवुड के कलाकार के साथ में अफेयर शुरू हो जाएगा, जो कि करण जौहर कराएगा। करण जौहर का काम ही यही होता है, बिचौलियागिरी का। लड़कों की अपने घर पर एग्जीबिशन लगवाता है और लड़कियों की अपने चाहने वाले मेल एक्टर्स के साथ में अफेयर कराता है। करण जौहर की मदद से रश्मिका को बॉलीवुड में दो फिल्में भी मिल गई हैं। एक है सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ में मिशन मजनू और दूसरी है अमिताभ बच्चन के साथ में गुड बाय। ये दोनों फिल्मों को दिलाने में करण जौहर का बड़ा हाथ है। रश्मिका के अफेयर्स की बात की जाए तो विजय के बाद रश्मिका की लाइफ में आया अंश महाजन नाम का एक मॉडल। अंश और रश्मिका का अफेयर भी मुश्किल से एक साल लंबा चला और टूट गया। इन दोनों का अफेयर टूटने की वजह था चिरंजीव मकवाना नाम का एक फिल्म डायरेक्टर। इन दोनों का अफेयर शुरू हुआ था साल 2020 में चिरंजीव के साथ में, और कहा तो ये भी जाता है कि अभी भी दोनों एक साथ हैं। रश्मिका अब साउथ की फिल्मों पर कम ध्यान दे रही है और यही कारण है कि वह अब जो है साउथ की बड़ी-बड़ी फिल्मों को भी रिजेक्ट करने में लगी हुई है। आज रश्मिका वही गलती कर रही है जो एक समय पर तमन्ना भाटिया ने की थी।
एक समय ऐसा था जब तमन्ना भाटिया साउथ में टॉप की एक्ट्रेस थी और साउथ में बाहुबली फ़र्स्ट पार्ट में लीड एक्ट्रेस थी और बाहुबली के हिट होने के बाद में, क्योंकि पैन इंडिया हिट हुई थी तो पैन इंडिया हिट होने के बाद में वह साउथ में सबसे ज़्यादा डिमांडिंग एक्ट्रेस बन गई थी। लेकिन तमन्ना अपने इस सफलता को भुना नहीं पाई। तमन्ना को लगा कि अब वह जो है पैन इंडिया एक्ट्रेस बन चुकी है, क्योंकि Baahubali pan India blockbuster movie थी। इसी सोच ने उसके अच्छे खासे कैरियर को डुबो दिया। आज कहने को तमन्ना के पास में साउथ की चार पाँच फ़िल्में हैं, लेकिन उसकी कोई भी फ़िल्म बड़े एक्टर के साथ में नहीं है। और अगर तमन्ना के बॉलीवुड कैरियर की बात की जाए तो हिंदी में उसके पास में सिर्फ़ एक फ़िल्म है, जिसका नाम है बोले चूड़ियाँ, जो कि लो बजट मूवी है, जिसमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी उसके साथ में लीड रोल में है। यानी आज तमन्ना बॉलीवुड में एक फ्लॉप एक्ट्रेस में गिनी जाती है और साउथ उसे अब जो है बड़े एक्टर के साथ में फ़िल्में दे नहीं रहा है। उसी राह पर चल रही है रश्मिका मंदाना। रश्मिका अब साउथ की फ़िल्मों को ना कहने लगी है, उन्हें रिजेक्ट करने लगी है, क्योंकि वो अब जो है बॉलीवुड में छाना चाहती है। लेकिन रश्मिका शायद भूल गई है कि बॉलीवुड में साउथ की तरह फ़िल्में नहीं मिलती हैं। यहाँ हर पार्टी में उसे ना सिर्फ़ हिस्सा लेना पड़ेगा, बल्कि बड़े बड़े एक्टर्स और फ़िल्म मेकर्स को भी खुश करना होगा। खुश करेगी तो ही उसे फ़िल्में मिलेंगी, वरना नहीं। और बड़े डायरेक्टर एक्टर को खुश करने के बाद उसे फ़िल्में मिल भी जाती है तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो फ़िल्में सुपरहिट साबित हो जाएँ या वो फ़िल्मों से उन्हें आगे भी फ़िल्में मिलती रहें। फ़िल्म अगर नहीं चली तो उस पर भी जो है तमन्ना की तरह फ्लॉप एक्ट्रेस का ठप्पा लग जाएगा और आगे उसे फ़िल्में मिलनी बंद हो जाएँगी। रश्मिका की पहली फ़िल्म सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ में रिलीज़ होने वाली है हिंदी में, और सिद्धार्थ के सितारे इन दिनों गर्दिश में चल रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि रश्मिका का बॉलीवुड में आगाज़ किसी हिट मूवी से होने वाला है। पहली फ़िल्म फ्लॉप होने के बाद में ये भी फ्लॉप घोषित कर दी जाएगी। रश्मिका फिल्मी पार्टियों में जाके दो चार फ़िल्में तो कर लेगी, लेकिन बॉलीवुड में कितना आगे तक जा पाएगी ये देखने वाली बात है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि रश्मिका का बॉलीवुड में आने का फैसला सही है या गलत? अपनी राय ज़रूर देना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।